आज हम लोग देखेंगे टेंस यानि के परजेंट सिंपल टेंस का जो बाकी बच गया था इंट्रोगेटिव सेंटेंस और डव्लू एज कोश्चन वर्ड पिछले क्लास में हमने आफर्मेटिव सेंटेंस और निगेटिव सेंटेंस कर लिया था इसमें हम लोग देखेंगे इंट्रोगेटिव सेंटेंस तो जैसे की इंट्रोगेटिव सेंटेंस क्या से सुरू होता है जैसे क्या मैं आपके उपर सब करता हूं तो उसका इस्ट्रक्चर हो जाएगा तो अगर हम लोग देखते हैं कि कौन से subject के साथ डू लगाएंगे और कौन से subject के साथ डू लगाएंगे तो आई, वी, यू, देट और noun plural के साथ हम लोग डू का परियोग करेंगे जैसे he, see, it, noun, singular के साथ हम लोग डू का परियोग करेंगे जैसे dodge plus subject plus bourbon plus object का परियोग होगा वैसे ही he, see, it, noun, singular के साथ dodge plus subject plus bourbon plus object और question mark का परियोग होगा उसी तरह हम लोग एक example देखते हैं जैसे क्या मैं आपके उपर सक करता हूँ तो I के साथ do I doubt you, do I doubt you, उसको हम लोग ऐसे भी लिख सकते हैं do I cast doubt on you, question mark कहां भी रहेगा, question mark कहां भी रहेगा अब यहां पर हम लोग doubt के बाद on नहीं लगा है यदि हमें on लगाना है, doubt के बाद preposition लगाना है तो इसको हम लोग noun के रूप में परियोग करेंगे और लिखेंगे cast a doubt on you उसी तरह दूसरा example देखते हैं क्या वह परिक्षा देता है तो वह के यानि he, इसके साथ लगेगा does he take the exam क्या वह परिक्षा देता है फिर हम लोग देखते हैं क्या वह स्कूल जाती है तो यहां पर वह यानि कि see वह जाती है तो उसके जगा पर हो जाएगा dodge, see, go to school इंट्रोगेटिव सेंटेंस करने के बाद हम लोग देखेंगे या question word, question word का question word जैसे कि how, what, why, where, when यह सब हो गया question word उसका structure होता है question word, plus, do, oblique, dodge, plus, subject, plus, verb, plus, object और question mark, यानि कि example देखते हैं हम लोग आप लोग कहां रहते हैं, आप लोग कहां रहते हैं, कहां यानि कि where और जो उसके साथ भर भी होजोगा subject के अनुसार होगा यानि कि आप, it is a subject तो आप कहां रहते हैं, तो where, do, you, leave, और question mark उसी तरह यह गारी कहां जाती है यानि या गारी कहां जाती है, where, dodge, this, train, go उसी तरह example आगे देखते हैं, वह कैसे इस नदी को पार करता है वह कैसे इस नदी को पार करता है, कैसे how, dodge, he, over swim, this river तो हम लोग present tense को खतम कर दिये, present simple tense को खतम कर दिये, इसके बाद हम लोग देखेंगे present continuous tense So, let's start the present continuous tense अब हम लोग इसको पाचानेंगे कैसे सबसे पहले हम लोग देखते हैं, verb प्लस रहा है, रही है, रहे है इसके पाचानने का निया, यानि how to know it is a present continuous tense तो verb प्लस रहा है, रही है, रहे है उसका structure हो जाएका subject plus r is m plus verb plus ing plus object अब हम लोग कौन से subject के साथ कौन सा verb लगाएंगे तो i के साथ m लगेगा, v के साथ r, u के साथ r, d के साथ r, और noun plural के साथ r लगेगा he के साथ is, c के साथ is, it के साथ is, और noun singular के साथ is लगेगा उसके बाद हम लोग देखते हैं, example, मैं आपको खोज रहा हूं, i के साथ m लगता है, i am looking, i am looking for you उसके बाद हम लोग दूसरा example देखते हैं, वह यहां से जा रहा है, he is going from here वह यहां से जा रहा है, मैं पढ़ रहा हूं, i के साथ, i am लगता है, i am reading affirmative sentence हो गया, अब हम लोग देखेंगे, present continuous sentence का negative sentence तो negative sentence का structure होता है, subject plus am, is, are, plus not, plus verb, one, plus ing, plus object तो यह तो हो गया थोड़ा सा लंबा हो जा रहा है, जैसे कि am, not, am के साथ not लगाएंगे तो उसको हम लोग short form में कर देते हैं, subject plus amount, isn't, aren't, plus verb, plus ing, plus object अब हम लोग इसके कुछ example देखेंगे, जैसे, वह बिमारी का बहाना नहीं बना रही है तो इसका हो जाएगा, c isn't faking illness, faking illness आप लोग अपना काम नहीं कर रहे हैं, you aren't doing your work, doing your work negative sentence के बाद हम लोग देखेंगे, interrogative sentence और yes no question यानि कि क्या से सुरू होता है, क्या मैं आपकी मदद कर रहा हूं तो इसका structure हो जाएगा, r is m plus subject plus verb plus ing plus object और question mark, तो यहाँ पे हम लोग example को solve करेंगे, क्या मैं आपकी मदद कर रहा हूं तो यहाँ पे हो जाएगा, am I helping you और question mark, तुसरा हो जाएगा, क्या वे लोग इस काम को कर रहे हैं तो वे के साथ, वे का होता है they, तो क्या, यानि कि क्या वे लोग इस काम को कर रहे हैं तो are they doing this work? और question mark, अब यहाँ पे एक rule है, जैसे कि negative, interrogative में I के साथ amount का पड़ियोग नहीं करते हैं amount के साथ, मतलब I के साथ amount का पड़ियोग नहीं करते हैं, तो amount के जगा पे हम लोग पड़ियोग करते हैं, aren't का, जैसे example में देखते हैं मैं आपको सच, मैं, क्या मैं सच नहीं बोल रहा हूं तो यह हो जाएगा, amount I, amount I speaking the truth, तो अगर हम लोग ऐसे बनाते हैं, तो यह आई के साथ amount यह बिलकुल गलत है, इसको ऐसे नहीं बनाना है, अगर निगेटिव इंट्रोगेटिव में ऐसा रहता है, तो हम लोग amount के जगा पर, amount के जगा पर, aren't का पड़ियोग करेंगे, जैसे I aren't, I, speaking, king the truth, speaking the truth.